सीधे आपको बिलासपूर लिया चलते हैं जहाँ पर मुख्य मिंत्रे विश्णु देव साई कुछ कह रहे हैं सुनते हैं हमर 36 गड़ के नहाय धानी बिलासपूर में हमर बिलासपूर संज्टजीय खेच्रके लोग प्रत्यासी तुरी तोखन सावू के विशाल नामांकन रहली में हमर वीज में मंच में विराजमान हमर सच्टिगड सरकार के उप मुख मंत्री और पूर्व प्रदेश के अध्यक्त आपके छेत्र के पूर्व सांसक्त स्री अरून साव जी जेवन के समय में हमके विधान सभा के चुनाओं में एतिहासिक विजय मिलिस भारते जंता पाटी के सरकार वनित हमर सच्टिगड सरकार के मंत्री स्री दयादाथ बगेल जी हमार विलासपूर कलस्टर के प्रभारी पूर्व मंत्री और विलासपूर के विधायक स्री अमर अगरवाल जी पूरव विधान सभा के अज्यक पूर नेता पर चिपक्त और विलाँ के विधायक स्री दरमलाल कोसिक जी आज हमारा पराजय अजय पूर मंत्री पूर सांसाथ और मंगिले के विधायक स्री पुन्नुलाल महले जी विदायक श्री धरमजीर सिंग जी विदायक सुसां सुपला जी भुबिन समनी जी और हमार एक खेत्र के लोग पुरे प्रत्यासी त्री तोखन साहू जी दाप्टर क्रिस्मूर्टी बांधी जी त्री प्रबलपतार सिंग दुदेव जी गनहियार आठोर जी लखन साहू जी पूरो सांसथ अरुन सिंग जोहान जी त्रिमती हर्थिता पांडी जी गुलसत रिसी जी और बहुत लबा नाम है मैं ठमा चाहूं मंच्वें विराजमान सबो हमर पाठी के वरिस नेता मन नेत्री मन और आज के विशाल नमांकन रहली में पूरे संसदिय शेत्र के हमर देव सुल्य कार करता भाई बहनी मन मताता भाई बहनी मन और मेडिया के मित्र मन सब कर ले पहले आज कांग्रेश के बड़े नेता जो लोगसभा पर्थ्यासी के दावेदार रहिन कांग्रेश से ऐसे विस्णूए आजओ जी और साथ में हमार और बहनी मन भारते जंदा पाठी के रीती निती से अमर मोदी जी के कांग से परवाई ठोके भारते जंदा पाठी परवेश करीन है अमन के रले मैं चाहूं कि आप सब तर्तल दोहनी से अमनला स्वागत करा अब ये जो लोग सभा के चुनाव है ये बहुत हाथपुन चुनाव है कोई छोटा मोटा चुनाव नहीं है हमर देश के यससवी प्रदान मंत्री सिरी नरेन मोदी जी जो 144 करोड भारत वासिला अपन परिवार मांथें और वन के स्थुख दुख के रात और दिन चिंदा करतें 22 घंटा में 18 घंटा काम करतें जो 10 साल में बड़े बड़े काम हमर देश में चरीने हैं दुनिया में भारत के गोरो बढ़ाईन है दिलाख मुर्षम्ठ मात आए तो सियम विश्णो देव साय का चुनावी अभिया अंच्वारी है नामांकन रैली को मुख्य मिंत्री विश्णो देव साय संबोधत कर रहे हैं बिलासपुर से यह तस्वीरे आप देखिए जहां पर चुनावी सभा को संबोधत करते वे और बीजेपी की जो प्रत्याशी है उनके पक्ष में वोट मांगते हुए आपको मुख्य मिंत्री नजर आए इसके साथ ही प्रधान मिंत्री नरेंद्र मोधी को तीसरी बार प्रधान मिंत्री बनाना है ये भी संकल्प दिलाते हुए नजर आए हैं तो हम लगातार देख रहे हैं लोग सबाचुनाफ के मदे नजर ये दौरे के काफी महतवपूर्ण हो जाते हैं बिलासपूर काफी महतवपूर्ण सीट है और एक तरह से बीजेपी का गड़ भी मानी जाती है तो ऐसे में बीजेपी यहां पर दमखम के साथ जुटी हुई और तीसरे फेज में बिलासपूर में चुनाब होने हैं उसको लेकर नामांकन रैली बीजेपी प्रत्याश्री की ओर से निकाली गई और इस सभा को संबोधित करते वे मुख्यमंतरी विश्णु देव साय नसराएं कल बस्तर लोगसभा सीट पर चुनाब होने हैं और ये बिलासपूर से हम आपको तस्विरे दिखा रहे हैं जहां पर चुनावी जनसभा को संबोधित करते वे मुख्यमंतरी विश्णु देव साय दिखें तीसरे फेज में बिलासपूर लोगसभा सीट पर चुनाब होने हैं और इसी को लेकर अब प्रिशार प्रिस्तार में मुख्यमंतरी विश्णु देव साय जुटे हुए हैं और हम लगातार देख रहे हैं कि मुख्यमंतरी की सभाएं आले नसराइब दो साल के बकाया बोनस दारा लाग से ज्यादा किसान मन के तैसी सो सोला करो डूप्या पच्छी दिसंबर के देह हैं 21 कुइंटल पर प्रिकर धान खर देह हैं 145 लाग मिट्रिक कर धान इस साल दिकाट तो धान के खरती होई थे और अंतर की रासी भी एक मुझ देह हैं ना 22,22,000 से जज़ा किसान मन के 13,320 करों रोची आंतर की रासी के बारा मात के देह हैं अबर मातारी मनला भी मातारी बंगन के दूसरा किस्थे देह हैं राम लला दर्षन युजना के काम भी सुरू कर देहन तो सब काम साइप हैं होतेगी निवाई बाके काम भी साइंसाय कर दो हैं ना और अभी हमर मोधी जी संकल पत्र जारी करी ले हैं मोधी की गारंटी दोहजार चोबीद हमें और बड़े-बड़े काम होना है बरदान मंत्री आवास तीन करोड और आयतेवाला पांस साल में बनाना है हमर सब्सक्राइब से उपर के गुजुरू मला सबला अयुत्मान भारत में सामिल करना है इसो बहुत गाम और मोधी जी के किरपा से साइंसाय होने वाला है और इसलिए और ज्यादा नहीं कहते हुए आप सब के आशिरवाद मिले आप सब अपनला तोखनता हो तबश्के प प्रदान मंत्री बनाना है और कांग्रेशिया मंधन कोई मूटा नहीं है तो एक तो मन भ्रामत परकार करते की दोनों जगह अगर भारती जन्ता पार्टी किस परकार बनेगी खत्तिजगर में भी और दिल्ली में भी तो आरक्षन खतम हो जाएगा मैं आप मुला भिस्वाद दिला थो कि कोई आरक्षन खतम होने वाला नहीं है हमर पजान मंत्री बोल चुकिन है अभी ग्रिय मंत्री आरीं तो खेरागर के सवा में भी बोली ने है कि जब तक हम लोग भारती गंदा बाटी सरकार में है इसी कारच्षन समास नहीं होगा चाहे ओ एस्थी हो चाहे ओबी थी हो और एक लाट के भारव महरवा थे अम्हातारी मनला ठगे के काम कर रहा थें आप मनला बिष्वास आथे एक लाग रुज्य दहीं दहीं अमाद नीद है खाली भोठ ठगे के जैसे पांसा भोठ ठगे सरकार पनें कुछ नि करिए यह लोग तबहा के चुना में भी भोठ ठगना चाहा थें और माता बहिनिमन के एक लाट के फारब भरवात हैं नयाय यूजना अरे क्या निया एमन करत हैं भारत जोड़ो यातर आपन घरप रिवार लेमन आज पशाकर नी रखत हैं अभी दूजिन पहले में दूर्ग मेरे हैं तो भूपेज बगेल के भाभी दिमाप बगेल वो अब आने वाला लोग सबागे चुनाओं में सबक सिखाना है आप सब देव कूट्ड कारता भाई बहनी मनिहाय हो आप सब्सें वही आगरा करते हुए मुखमंत्री के नाते भारी मतों से तोखनताहुजी तांस दीज के दिल्ली जाए एही आपन से बिने करते हुए पन बा एक बार मुखमंत्री जी ना विश्वाज दिलाओ चि बिलाजपूर लोग सबागे चीट हम एतिहासी कोट से चुनाओ जीतों फिर एक बार पिर एक बार फिर एक बार अब आमर बाहुना अग्याटी मुखमंत्री जी यहां से कोड़ा प्रस्थान करें और सब हम रैली के रूपा यहां से करेंटेट आफिस प्रस्थान करवो अरे अरे